हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल में। बात करने वाले हैं अपना जो आज का psl का जो मैच रहने वाला है, किस किस के बीच में। एक तरफ आपको देखने को मिलेगी यहाँ से क्वेटा, जो पिछला मैच बहुत ही बढ़िया तरीके से जीत गए, और दूसरी तरफ है पेशावर, जो कि एक अच्छा बॉलिंग अटैक होते हुए भी शादाब खान से रन खा गए। अब वैसे आज के लिए क्या रहेगा, क्या ये रोहे, शोद शकील इन सबको आउट कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, और क्या प्रेडिक्शन रहती है, ज़रा सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखना। और एक दो नए खिलाड़ी भी जो है अब शामिल हो चुके हैं टीम्स में, तो ज़रा उनकी भी बात करेंगे, तो आखिर तक देखोगे तभी पता चलेगा सारी चीज़ें, ठीक है। एंड साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब कर लो फटाफट से, एंड शेयर कर देना वीडियो को जो भी आपके फ्रेंड्स फैमिली सब में फैंटेसी खेलते हैं उनके साथ में, ठीक है। एंड बाकी Telegram Channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो ज्वाइन कर लो। बाकी गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में जो है मैच रहने वाला है, 7:30 रहेगी इस मैच की हेडलाइन। बाकी बात करें इस ग्राउंड की, सॉरी बीपीएल थोड़ा सा गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पर फोर्टी थ्री मैचेस यहाँ पर हो चुके हैं, 28 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 15 जीते बैटिंग सेकंड ने, 177 का यहाँ पर जो है एवरेज स्कोर रहता है, तो अच्छा ग्राउंड है, रन बनते हैं। ये चीज़ हमने पहले दो मैचेस में नोटिस कर लिया, क्योंकि लाहौर वाले में भी रन्स बने थे, इवन चेज भी हो गया था, इतना अच्छा टोटल। दूसरी चीज़ क्वेटा वाले मैच में भी यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से रन्स बनते हुए दिखे थे, इसको इग्नोर कर देना हाँ ज़रा। बाकी प्रीवियस मैचेस की जब हम बात करते हैं तो भाई यहाँ पर फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल 2023 को मैच हुआ था, जिसमें कि पाकिस्तान ने 192 बनाए थे, न्यूजीलैंड ने डिफेंड कर लिया था, 163 डिफेंड हो गया था, 195 भाई यहाँ ये चीज़ हो गया, ठीक है। यहाँ पर डिफेंड नहीं हो पा रहा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऐसा था कि सेकंड इनिंग में जो बैटिंग थी वो थोड़ी मुश्किल हो रही थी, बट psl में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला है। psl में 195 बनाए लाहौर ने, इस्लामाबाद ने 18 ओवर में 200 बना दिए, 4 विकेट पेस के थे, 2 विकेट स्पिन के थे। उसके बाद में यहाँ 206 बने, इवन पेशावर ने 190 तक तो भाई पीछा किया इनका। तो मान सकते हो कि थोड़ी सी और अच्छी बैटिंग होती, 16 ओवर बना लेते, ठीक है, अगर थोड़ा बीच में सही रहते तो। बट यहाँ भी 200 से ऊपर बना तब जाके टारगेट डिफेंड हुआ, 170 180 होता तो कहाँ होना था। तो यहाँ पर जो है बैटिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल रही है। बाकी दो मैचेस में जो पेसर्स के विकेट है वो है 12 और स्पिनर्स के विकेट आपको सिर्फ जो है वो 5 ही देखने को मिले, जिसमें कि आ, मैं बोल सकता हूँ कि पेसर्स भाई दोनों इनिंग में ठीक है, स्पिनर्स ठीक है, विकेट देखो उनको ऐसा है कि मिल जाए तो मिल जाए, वरना स्पिनर्स के लिए कोई ज़्यादा मदद है नहीं। अब आते हैं ज़रा प्लेइंग इलेवन क्या रहती है। लाहौर के लिए, लाहौर की तरफ से ना दो खिलाड़ी और आ चुके हैं यहाँ पर, एक तो कार्लोस ब्रैथवेट और एक सिकंदर रजा, दो खिलाड़ी शामिल हो चुके हैं टीम में अभी के लिए। फ़खर ज़मान, साहिबज़ादा फरहान ओपन कर सकते हैं, इसमें फ़खर ज़मान आई थिंक कि फ़खर ज़मान भी बोलेगा कि चांस मिस कर दिया बैटिंग का, वरना अच्छी खासी पिच थी और शायद इस बार वो चीज़ करते हुए दिखे, क्योंकि क्वेटा के बॉलर्स भी थोड़े हैं यहाँ से, शायद उनको विकेट ना मिले, ऐसा ही कुछ है। तो यहाँ से फ़खर ज़मान भी भाई हो सकता है आपको रन बनाता हो दिख जाए। बाकी सेफ चॉइस है टीम में रखने के लिए, सी वी सी थोड़ा सा रिस्की है, बट अगर रिस्क लेना हो तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। साहिबज़ादा फरहान विकेट कीपर चॉइस, इकलौते विकेट कीपर चॉइस है वैसे भी आज के लिए साहिबज़ादा फरहान, तो मस्ट पिक या रहेगा ही रहेगा। बाकी रासे वंडर डसन में मस्ट पिक है। और लास्ट टाइम अगर आपको याद होगा मैंने आपको बोला भी था कि फर्स्ट बैटिंग करते हुए रासी वंडर डसन यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाला है, और आज के लिए भी सेम वैसा ही है।
ठीक है, फर्स्ट बैटिंग करते हुए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा। इवन ग्रैंड लीग में अगर सीवीसी ट्राई करना हो तो भी कर सकते हो। उसके बाद में अब्दुल्ला शफीक है, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे रहा, बाकी अट्ठाईस इन्होंने काफ़ी अच्छे बनाए थे, शॉट्स इनके बढ़िया थे। उसके बाद में सिकंदर रजा यहाँ पर आ चुके हैं जो कि बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों करेंगे। चार ओवर जो स्पिन की तलाश थी लाहौर को मिड ओवर्स में, वो यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगी सिकंदर रजा की तरफ से। उसके बाद में अगर मैं नेक्स्ट बात करूँ तो यहाँ से लोरकन टकर है। अब लोरकन टकर की देखो बैटिंग आनी मुश्किल है, क्यों? क्योंकि मेरे को समझ में नहीं आता शाहीन अफरीदी, ठीक है, मोहम्मद वसीम जूनियर, शादाब खान, ये अपने आप को psl में आके एकदम प्रॉपर बैटर की तरह ट्रीट करते हैं और भाई किसी भी टॉप ऑर्डर बैटर से ये पहले आ जाते हैं बैटिंग करने। शादाब को ही देख लो, पता नहीं पाकिस्तान वाले गालियाँ नहीं दे देगा कि यहाँ से psl में तो अपने आप को विराट कोहली समझ के नंबर तीन पर आता है चेज़ करने। आ, बाकी यहाँ से देखो शाहीन अफरीदी ऊपर बैटिंग करने आ सकता है। पिछले मैच में भी इवन शाहीन अफरीदी टकर से ऊपर आ गया था बैटिंग करने, रन नहीं बनाया बट आ तो गया था, ठीक है, इस वजह से। बाकी यहाँ से टकर है तो बैटिंग का भरोसा रहेगा ही नहीं टकर का। उसके बाद में यहाँ से आ, सलमान फयाज था, एक विकेट इन्होंने निकाला, काफ़ी अच्छी कैच भी पकड़ी थी। जहानबाद खान यहाँ से विकेट लेस रहे। हारिस रऊफ, लीग चेंज होती रहेगी, बैटर चेंज हो रहे होते रहेंगे, बट हारिस रऊफ की कुटाई वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के टाइम से परमानेंट हो गई है आजकल। और ज़ीरो विकेट थे, तकरीबन तीन ओवर में चालीस पचास रन दे दिए थे हारिस रऊफ ने। और एट लास्ट जमान खान एक विकेट के साथ में। आ, तो ये है लाहौर कलंदर्स की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन रहती है, ठीक है। चार ओवरसीज़ प्लेयर इनके, डसन, उसके बाद में रज़ा, टकर रह सकते हैं, और चौथा ओवरसीज़ प्लेयर भाई ये खिलाए ना खिलाए, हो सकता है कि सलमान फयाज की जगह पर ये किसी को शामिल कर दे, ठीक है। इनके पास में ऑप्शंस में जो बनता है, कहाँ चला गया हमारा ऑप्शन, डेविड वीस है इनके पास में, शायद बाहर बैठा सकते हैं। एक ऑप्शन इनके पास में कार्लोस ब्रेथवेट रहने वाला है। शाई होप अवेलेबल नहीं है, ये खुलना से खेल रहे हैं बीपीएल में। डैन लॉरेंस इंग्लैंड के साथ में, भानुका राजपाक्षा हो सकता है शायद टीम के साथ में जुड़ गया हो ना जुड़ गया हो, इसका कंफर्म नहीं है, ठीक है। तो ये रहता है अभी लाहौर कलंदर्स की तरफ से जो पूरी प्लेइंग इलेवन थी। इनके बेंच की बात की जाए तो इनके पास में मिर्ज़ा ताहिर बैग है, राइट हैंड बैटर, काफ़ी अच्छा बैटर है, अगर मौका मिले तो डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो इसको एस एल जी एल में। उसके बाद मोहम्मद इमरान जूनियर भी काफ़ी अच्छा बॉलर है, विकेट्स वगैरह आपको डोमेस्टिक के देखकर समझ में आ जाएगा इसके। सैयद फिरदौन है जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बाहर बैठा है। एहसान भट्टी, अब इसके दो नाम है, ये ध्यान रखना, मैं भी अगले में चेंज ही कर दूंगा। एहसान हफीज़ आपको कुछ फैंटेसी ऐप्स में देखने को मिल सकता है, कुछ में शायद एहसान भट्टी लिखा हो, दोनों एक ही खिलाड़ी है। आ, बाकी रिसेंट की बात की जाए तो ना विकेट है ना ही रन है, भाई ने कुछ भी नहीं किया है। उसके बाद में कामरान गुलाम यहाँ से एक गेम चेंजर साबित हो सकता है इनकेस अगर खेला तो। अब शायद अभी वाले मैचेस में खेलने के चांस कम है, बट आगे ज़रूर खेलता हुआ दिखेगा आपको कामरान गुलाम। डेविड वी से पहले मैच में दो ही ओवर कराए थे, महंगे साबित हुए, चौदह रन दिए, चौदह रन बनाए थे। उसके बाद में तैयब अब्बास की बात करें तो इनका आप ओडीआई का परफॉर्मेंस देख रहे हो, एक एक दो दो विकेट निकाल रखे हैं। कार्लोस ब्रेथवेट भी वो स्लोअर वंस काम में आ सकते हैं, ब्रेथवेट की बैटिंग हम सब जानते हैं, कुछ इस तरीके की पिच पर रन आपको अच्छे देखने को मिल सकते हैं ब्रेथवेट से एट द एंड, ठीक है, आखिर में जाके। बाकी तीन खेलेंगे नहीं, तो ये रहती है अभी लाहौर कलंदर्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन। क्वेटा की तरफ से जब हम बात करते हैं देखो क्वेटा की बात करें तो जैसन रॉय और शोएब शकील यहाँ से ओपन करते दिखेंगे। दोनों ने क्या ही ज़बरदस्त बैटिंग की, हंड्रेड प्लस रन की पार्टनरशिप कर दी थी और बोल सकते हैं ना पिच का बहुत ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से इन्होंने जो फ़ायदा उठाया था। और डेफिनेटली इस मैच में भी दोनों अपनी टीम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप सी वी सी ट्राई कर सकते हो अगर करना है तो। आ, बाकी आई थिंक और ज़्यादा बेहतर ऑप्शंस हैं, बट ये भी ऑप्शन बनते हैं सी वी सी के लिए। उसके बाद में राइली रोसो की फॉर्म थोड़ी ख़राब ही रही, बट जैसा मैं बोलता हूँ कि भाई पूरे सीज़न अगर आप जीएल खेल रहे हो तो राइली रोसो एक चॉइस रखना ज़रूर अपनी आप, आपकी हर एक जीएल टीम की हर मैच में, सॉरी। बाकी यहाँ से ख्वाजा नफाई है छः नोट आउट। अब पिछले मैच में बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा चेंज हो गया, रदरफोर्ड तीन पर, रदरफोर्ड जो है चार पर आ गया था, उसके बाद में ख्वाजा नफाई, फिर सरफराज अहमद, फिर वसीम जूनियर वगैरह आए थे बैटिंग करने। बट ये हुआ क्यों? क्योंकि अच्छी पार्टनरशिप लग गई थी तो फिर रदरफोर्ड को हिटिंग करने के लिए भेजा गया, ठीक है। अदरवाइज अगर जल्दी विकेट गिर जाता है, मान लो अगर ये विकेट पचास रन के अंदर अंदर गिर गया, पचास साठ रन की पार्टनरशिप में गिर गया, तो फिर उस केस में रोसो आएगा, फिर ख्वाजा नफाई आएगा, फिर रदरफोर्ड या अहमद में से कोई आ सकता है। अब ये ज़्यादा भाव देंगे नहीं सरफराज अहमद को बैटिंग करने के लिए, तो रदरफोर्ड ही मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ऊपर आता हुआ दिखेगा। बाकी यहाँ से मोहम्मद हसनैन है, विकेट लेस रहा, वसीम जूनियर ने एक विकेट निकाला, अकील हुसैन के नाम यहाँ से एक विकेट रहा, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, बड़े या गजब के खिलाड़ी है। एक रात पहले ये I L T twenty का फाइनल खेलते हैं, लेस देन ट्वेंटी फोर आवर्स में आके ये psl का मैच खेल लेते हैं। इंटरनेशनल मैच जब खेलने की बात आती है तब भाई सब थक जाते हैं, इनको ब्रेक चाहिए फिर। मोहम्मद आमिर का नाम एक विकेट था और एट लास्ट यहाँ से अबरार अहमद जिन्होंने दो विकेट निकाले थे, ठीक बॉलिंग थी बोल सकते हैं, एक अच्छे प्लान के साथ में बॉलिंग की थी और विकेट निकाला। बाकी ये थी क्वेटा ग्लैडिएटर्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब बाकी अगर बात की जाए इनके बेंच प्लेयर की, इनके इनकी दिक्कत नहीं है किसी भी खिलाड़ी को लेके, इनके पास में इवांस भी है, आ, इनके पास में बाकी सारे खिलाड़ी अवेलेबल है, इनके लिए ज़्यादा वो टेंशन रहती नहीं है। आ, उस्मान कादिर है इधर से विकेट वगैरह है, बट अभी आई थिंक अबरार अहमद ने भाई अच्छी बॉलिंग की पिछले मैच में, तो शायद अबरार ही कंटिन्यू करे। उसके बाद में सज्जद अली जूनियर है, रन्स वगैरह तो भाई डोमेस्टिक में अच्छा खासे बना रखे हैं। और उसके बाद में उमैर बिन यूसुफ है, इनके भी डोमेस्टिक में रन्स बढ़िया है। सोहेल खान की बात करूँ, इनके नाम कुछ ऐसा है, चलो डोमेस्टिक में तो विकेट्स हैं, बट इस बॉलर के बारे में बता देता हूँ, ये कुछ ऐसा है कि लास्ट में आके या तो सोहेल खान को बहुत अच्छे विकेट मिल जाते हैं, जहाँ तक मैंने देखा या तो ये पाँच पाँच विकेट निकाल लेता है टी ट्वेंटीज़ में, या फिर ऐसी कुत्ते से मार पड़ती है ना बहुत ज़्यादा। उसके बाद में यहाँ से बिस्मिल्लाह खान है, विकेट कीपर में रहेगा, बट ऐसा चरण तो है नहीं। उमर तारिक का कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। उमर आमीन को यहाँ से शामिल किया गया है, बट रन्स वगैरह तो है डोमेस्टिक में, बट वही है खेलने के चांस थोड़े कम ही रहने वाले हैं। विल स्मिथ, अब शोएब शकील ने अच्छा कर दिया तो विल स्मिथ का पत्ता तो वैसे ही कट हो गया। लोरी वांस एक चॉइस बनते हैं इस टीम के पास में अगर ये खिलाना चाहे तो, क्योंकि लोरी वांस की जो फॉर्म है वो ठीक ठाक सी रही है बीच बीच में। आ, बाकी आदिल नाज ने भी विकेट्स वगैरह बीच में अच्छे निकाल रखे हैं, दो तीन विकेट यहाँ से राइट आर्म पेसर। तो ये है क्वेटा ग्लैडिएटर्स की तरफ से पूरी प्लेइंग इलेवन। ओवर्स की बात की जाए तो भाई मोहम्मद आमिर और यहाँ से जो अकील हुसैन है वो कि नई बॉल के साथ में डालते हैं।
ये दोनों डालते हैं नई बॉल के साथ में। बाकी हसनैन, मोहम्मद वसीम जूनियर और अबरार अहमद है। प्रॉपर पांच बॉलर के साथ में क्वेटा की तरफ से बॉलिंग हो सकती है। और अगर इधर से मैं बात करूं तो आज जो है वो डेविड वीस की जगह पर आप सिकंदर रजा को काउंट कर सकते हो। यहाँ पर छः बॉलर्स हैं जिसमें शाहीन जमान खान जो है नई बॉल के साथ में बॉलिंग कर सकते हैं। और बाकी अगर मैं डेथ बॉलिंग की बात करूँ तो उसमें आपको हारिस रऊफ और शाहीन अफरीदी यहाँ से देखने को मिल सकते हैं, इंक्लूडिंग जमान खान, क्योंकि तीनों ही बॉलर जो है वो डेथ में डालते हैं। बट जिस तरीके से हारिस रऊफ को मार पड़ रही है, शायद जमान खान और शाहीन अफरीदी ही बॉलिंग करते हुए नजर आए। बाकी आपको तीन से चार और रजा भी डालते हुए दिख सकता है। आ, उसके बाद में वेन्यू 25 में से 16 जीत रखे हैं लाहौर की टीम ने, और क्वेटा ने भाई 12 में से तीन ही जीते, आठ हारे हैं। बट अच्छी बात यह है कि अपना पिछला मैच ये इसी ग्राउंड पर कल जीत कर आए। रन्स की बात करें, फ़खर ज़मान 37 मैचेस 833 रन है बाईस के एवरेज के साथ में। सरफराज अहमद 33 मैच 625 रन है, 27 का एवरेज। अब्दुल्ला शफीक 19 मैच 573 रन है, 30 के एवरेज के साथ में। कामरान गुलाम 13 मैच चार सौ उनतालीस रन से, सेंचुरी भी है हाईएस्ट उनका, थर्टी नाइन का एवरेज है। उमर आमीन 16 मैच में 390 रन इनके हैं। फिर आता है राइली रोसो, बहुत अच्छा रिकॉर्ड तो राइली रोसो का है नहीं, सिर्फ 25 का ही एवरेज है। राइली रोसो का एवरेज ना किसी एक ग्राउंड पर बहुत बढ़िया है, आगे वो पता चलेगा आपको। बट राइली रोसो का यहाँ तो बहुत ज़्यादा अच्छा है नहीं, बट चूँकि बैटिंग पिच है तो शायद आपको कुछ आतिशबाजी देखने को मिल जाए। चांस थोड़े कम है बट कर सकते हो भरोसा। बाकी साहिबज़ादा फरहान नौ मैच में तीन सौ दो, तैंतालीस के एवरेज के साथ में। फरहान का तो एवरेज भी अच्छा है, पिछले मैच में रन्स भी बना कर आया। शाहीन अफरीदी इकतीस मैच चवालीस विकेट। हारिस रऊफ के नाम विकेट तो बहुत ज़्यादा है, अच्छे खासे विकेट निकाल रखे। आ, उसके बाद में यहाँ से ज़मान खान है इक्कीस मैच में उनतीस विकेट। सोहेल खान की बात की जाए उन्नीस मैच में बीस है। डेविड वीस इक्कीस मैच में सोलह विकेट्स है। उस्मान कादिर के नाम दस मैच में तेरह और मोहम्मद आमिर ने भी वही नौ मैच में बारह विकेट्स निकाल रखे हैं। यहाँ से अगर आप स्ट्राइक रेट पर नज़र डालो तो सबका बेहतर है, बस एक सोहेल खान और डेविड वीस जो कि बस बीस को टच कर रहा है, बाकी सबका बीस से नीचे ही देखने को मिलता है। उसके बाद में आता है यहाँ से अपना हेड टू हेड के ऊपर सोलह मैचेस हो चुके हैं। यहाँ पर लाहौर दो मैच से आगे निकल कर आती है, सोलह में से नौ जीते हैं, सात हारे हैं। अब आगे आए अगर हम प्लेयर बैटल के ऊपर तो राइली रोसो जो है वो हारिस रऊफ के अगेंस्ट में तीन बार विकेट गंवा चुके हैं। शाहीन अफरीदी के अगेंस्ट में चौदह बॉल में दो बार आउट हो चुका है। जमान खान ने भी बीस बॉल में दो बार आउट कर रखा है। सामने वाली टीम के तीनों मेन बॉलर से दो दो तीन तीन बार आउट हुआ है। बिस्मिल्लाह खान अगेंस्ट शाहीन अफरीदी दो बार आउट हो चुका है और Sherfane Rutherford against David Wiese चौबीस बॉल में जो है दो बार आउट हो चुका है। उसके अलावा बात करें अगर हम दूसरी टीम की जो कि है फ़खर जमान अगेंस्ट मोहम्मद हसनैन पचास बॉल में दो बार आउट हुए, ठीक है। उसके बाद में अब्दुल्ला शफीक है जो कि सोहेल खान के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है। और फिर आता है कामरान गुलाम जो कि सोहेल खान के अगेंस्ट में बीस बॉल में दो बार आउट हो चुका है तेरह रन बनाकर। बाकी आते हैं अपना ज़रा भाई नेक्स्ट यहाँ से टीम क्या बन के आ सकती है आज के लिए, तो उसमें मैंने साहिबज़ादा फरहान को रखा है। उसके बाद में बैटर सेक्शन में राइली रोसो है, जैसन रॉय है, उसके बाद में रासी वांडर डसन है, देन यहाँ से फ़खर जमान रहता है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन सिकंदर रजा और उसके बाद में शोएब शकील को पिक किया है। बाकी मोहम्मद आमिर, शाहीन अफरीदी, मोहम्मद हसनैन और यहाँ से हारिस रऊफ है। हसनैन की जगह पर ऑप्शन है यहाँ से आपके पास में मोहम्मद वसीम जूनियर को पिक करने का अगर करना चाहो तो, और हारिस रऊफ की जगह ऑप्शन है जमान खान के साथ में जाने का, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है। ये रहती है team जिसमें कैप्टन मैंने किया है सिकंदर रजा को और वाइस कैप्टन मैं कर रहा हूँ राशि वंडर डसन को। स्पेशली देखो अगर फर्स्ट बैट हुआ तो ज़रूर मैं वाइस कैप्टन कर सकता हूँ, बट इन केस अगर सेकंड बैट हुआ तो उस केस में आप या तो किसी बॉलर के साथ में जा सकते हो या फिर आप रोय के साथ में जा सकते हो। तो ये हो जाती है अभी के लिए team एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। बाकी चलते हैं ज़रा, लाइक कर देना, Telegram Channel भी ज्वाइन कर देना। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।